इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Rexite Syrup एक आहार अनुपूरक है जिसका उपयोग मुख्य रूप से विटामिन बी बारह और फोलिक एसिड की कमी के उपचार के लिए किया जाता है। इसमें विटामिन बी छह भी होता है और ये सभी पोषक तत्व तंत्रिका स्वास्थ्य को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तंत्रिका तंत्र विकारों को रोकता है और बच्चे के विकास में जन्म दोषों को रोकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, मुख्य रूप से फोलिक एसिड और विटामिन बी बारह की कमी के इलाज के लिए उपयोग किया जाता है। दो, इसका उपयोग विटामिन बी बारह और फोलिक एसिड की कमी के कारण होने वाले एनीमिया के इलाज के लिए किया जा सकता है और ये शरीर को स्वस्थ नई कोशिकाएं बनाने में मदद करता है। तीन, विटामिन बी बारह और बी छह तंत्रिकाओं को क्षति से बचाता है और मधुमेह न्यूरोपैथी और परिधीय न्यूरोपैथी को ठीक करता है। चार, विटामिन बी बारह का उपयोग तंत्रिका तंत्र विकारों के कारण होने वाले अवसाद और चिंता सहित मानसिक विकारों को रोकने के लिए किया जा सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाकर नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।